मक्खन जैसे एकदम नरम मुलायम मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, ऐसी बनी है ये रेसिपी। ये देखिए, चम्मच लगाते ही कितने आसानी से टूट गए। तो आज मैं कटहल की इतनी ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ आपके साथ, जिसे आप भी बार-बार बनाना चाहेंगे। वैसे तो मुझे कटहल और कटहल से बनी हर रेसिपी बहुत पसंद है। सब्जी मैंने इसकी दो तीन बार बना चुकी हूँ, लेकिन आज मैं कोफ्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए आज ये कटहल के कोफ्ते बनाते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैंने 500 ग्राम कटहल लिया है। हमारे यहाँ मार्केट में कटहल अगर आप ले रहे हो तो सब्जी वाले ही कटहल को छीलकर काट कर देते हैं। और अगर आपके पास साबुत कटहल है या फिर छिलके लगे हैं तो उसे काटना कैसे, हाथों में पहले सरसों का तेल लगा ले फिर काटें, नहीं तो कटहल के जो गम्स होते हैं वो हाथों में चिपक जाते हैं। उसके बाद जो कटहल को हम वॉश करके यहाँ प्रेशर कुकर में डाल दिया है और अब इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी यहाँ आपको कटहल के बराबर ही लेना है, उससे ऊपर नहीं लेना है। अब ढक्कन बंद करके इसे मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगा लेंगे। और यहाँ कटहल में दो सीटी देखिए आ गई है और जब सारा प्रेशर निकल जाए सीटी से तो ढक्कन खोलकर देख लेंगे। और ये एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, पक चुके हैं, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। इसे आप बाहर निकाल कर ठंडा होने देते हैं, तब तक हम यहाँ दूसरी तैयारी कर लेते हैं। एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें ऐड करेंगे छः सात लहसुन कली की, चार से पाँच हरी मिर्च और एक इंच अदरक को काट कर डाल देंगे। और इसे दरदरा पीसकर या फिर जितना फाइन हो सके उतना ही पीस कर तैयार कर लेना है, पानी नहीं डालना है इसमें। और इसे हमने पीस लिया है और यहाँ कटहल को मैंने एक छलनी में निकाल लिया ताकि इसका सारा पानी निकल जाना चाहिए। तो अब पानी इसका सारा देखिए निकल चुका है, तो इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। लेकिन अभी ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है, तो थोड़ा जब ये गर्म ही रहे तब इसको हम इस पोटैटो मैशर से इसे अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। ठंडा होने के बाद मैश करने से थोड़ी दिक्कत आती है, तो जब ये गर्म ही रहे तभी इसको मैश कर लें। तो मैश करने के बाद ये ऐसा होना चाहिए। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने मसालों में एक टीस्पून हल्दी पाउडर लिया है, वन टीस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून भर के किचन किंग मसाला, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून लिया है लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ही लेना है क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है, तो तीखा उस हिसाब से डालें। अब इन मसालों में से हम थोड़ा-थोड़ा मसाला इस कटहल में ऐड करेंगे, बाकी का ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके सारे मसाले डाल दे और नमक लेंगे वन टीस्पून। थोड़े से अजवाइन को हाथों से क्रश करके डाल देंगे और जो हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसमें से एक छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे। अच्छे से डालिए हरा धनिया और बाइंडिंग के लिए लेंगे दो बड़े चम्मच बेसन। बेसन ज़्यादा मत ऐड करिएगा क्योंकि कटहल में बाइंडिंग कम लगती है और ज़्यादा बेसन डाल देंगे तो ये बेसन बेसन जैसा स्वाद आएगा। और हम तो कटहल के कोफ्ते बना रहे हैं तो कटहल का स्वाद आना चाहिए। और अब इन सारी चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेना है, पानी नहीं डालना है क्योंकि कटहल में मॉइस्चर है तो उसी से ये मिक्स हो जाएंगे।
और अब इसमें हमने मिक्स कर लिया है, मिक्सचर तैयार है कोफ्ते बनाने के लिए। तो पहले यहाँ हम कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख देते हैं। तेल यहाँ मैंने सरसों का इस्तेमाल किया है, क्योंकि सब्जियाँ बनाने के लिए मैं सरसों तेल का ही यूज़ करती हूँ। सरसों तेल से बनी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, आप ट्राई करके देखिएगा। लेकिन आप जो कुकिंग ऑयल खाते हैं वो ले सकते हैं अगर आपको सरसों का तेल पसंद नहीं है तो। तेल को गर्म होने देते हैं और हाई फ्लेम पर जब तक तेल गर्म हो जाए अच्छे से तो फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। और यहाँ हम तब तक कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो साइज़ जितना छोटा बड़ा आपको रखना है उतना पोर्शन लेकर कोफ्ते बना लें। मैं यहाँ मीडियम नींबू साइज़ के कोफ्ते बना रही हूँ क्योंकि ग्रेवी में जाकर इनके साइज़ डबल हो जाएंगे। और यहाँ हमने देखिए सारे कोफ्ते को बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। तो एक एक करके कोफ्ते इसमें डालते जाएंगे और जितना आ सके कढ़ाई में उतना ही डालें। अगर आप फ्राई करके नहीं लेना चाहते हैं तो कोफ्ते को तो आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। और अभी इसे टच बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब इसमें नीचे से थोड़ा सा गोल्डन स्पॉट दिखने लगे तब हम इसमें कलछी लगाएंगे और उलट पुलट कर इसको गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। ये कढ़ाई में चिपकते भी नहीं हैं, आसानी से ये फ्राई हो जाते हैं। और अब ये देखिए कोफ्ते में एक अच्छा सा कलर आ गया है इनके ऊपर, ये फ्राई हो गए हैं। इन्हें अब निकाल लेते हैं और अब बाकी बचे हुए कोफ्तों को भी फ्राई करके निकाल लेना है। सारे कोफ्ते हमने फ्राई कर लिए हैं। अब इन्हें रखते हैं साइड में। अब फिर से मैंने वही ग्राइंडर जार लिया है, इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि एक छोटा टुकड़ा बड़ी इलायची, अगर इलायची ज़्यादा बड़ी हो तो आधा ही लीजिएगा। एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग, एक छोटा सा चक्रफूल लिया है, बड़ी साइज की हो तो वो भी आधा ही तोड़ कर लीजिएगा। चार से पाँच काली मिर्च डाल देंगे और यहाँ जायफल लिया है, थोड़ा सा बहुत छोटा सा टुकड़ा इसमें काट कर डालेंगे। और एक मीडियम साइज का प्याज, उसको भी रफली काट कर ऐड कर दिया है। और जार का ढक्कन लगाकर इसे पीसकर पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसे भी पीस लिया है। अब यहाँ जिस कढ़ाई में हमने कोफ्ते फ्राई किए थे उसमें से ऑयल बहुत ज़्यादा है, तो अब ग्रेवी तैयार करेंगे तो दो टेबलस्पून जितना ऑयल छोड़कर बाकी ऑयल को बाहर निकाल लेंगे और एक टीस्पून जीरा इसमें डाल देंगे, साथ ही दो तेज़पत्ता और थोड़े से हींग। जब ये तड़क जाए अच्छे से तब जो हमने अदरक लहसुन मिर्च वाला पेस्ट बचा कर रखा था उसे ऐड कर देंगे। उसके बाद ये प्याज वाला पेस्ट भी ऐड कर देंगे और अब सभी को मिक्स करके इन्हें हम भून लेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक कि इनमें से पूरी तरह से कच्चापन न निकल जाए।
इस पेस्ट में हमने जो खड़े मसाले पीस कर लिए हैं, उन्हें आप ऐसे ही साबुत भी इस ऑयल में डाल सकते हैं। और अब प्याज भी भुन गया है, कलर भी देखिए थोड़ा इनका चेंज हो गया है। तो इस समय हम इसमें एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर देंगे। और ये जो मसाले हमने बचा कर रखे थे वो सारे ही इसमें डाल देना है। और लगभग एक मिनट के लिए इस मसाले को हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। अगर मसाले कढ़ाई में चिपकने लगे, मतलब जलने लगे, तो दो तीन टेबलस्पून पानी इसमें ऐड कर ले के इसे भून लेना है। फिर से हम वही जार लेंगे और इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को डालकर इसकी प्यूरी बना लेंगे। और टमाटर भी देखिए पिस गया है। अब मसाले भी भुन गए, तो इस टमाटर प्यूरी को इसमें डाल देना है और मसाले में मिक्स करके टमाटर को भून लेना है। तो अब इसमें स्वादानुसार नमक जाएगा और मसाले को हम ढकेंगे नहीं और हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए तब तक इसे भूनना है जब तक मसाले में से ऑयल ना रिलीज होने लगे। और अब मसाले देखिए काफ़ी अच्छे से भुन गए हैं, देख के ही आपको पता लग रहा होगा। अब इसमें हम दो कप पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, कितना आपको पतला या गाढ़ा रखना है उस हिसाब से पानी डालें। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ढककर इसे पकाएंगे। तो इसे कवर कर देते हैं और चार से पाँच मिनट लो मीडियम फ्लेम पर ग्रेवी को पकने देते हैं। पूरे पाँच मिनट हो गए हैं और मैंने ढक्कन हटाकर देखा ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। तो अब ये फ्राई किए हुए कोफ्ते को इसमें डाल देंगे। ग्रेवी के साथ मिक्स कर ले कोफ्ते को। और कसूरी मेथी डाल देंगे और हरा धनिया। फ्लेम को मैंने अभी हाई पर रखा और इन्हें भी मिक्स कर लेते हैं। कोफ्ते डालने के बाद इन्हें ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि ग्रेवी भी पकी हुई है और कोफ्ते भी। मिक्स कर लेना है और अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसके ऊपर एक चम्मच डाल देंगे घी। घी डालने से इस कोफ्ता करी का टेस्ट और बढ़ जाता है। अगर आप लाइक नहीं करते हैं तो बिना घी के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। और ढककर पाँच मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट कटहल के कोफ्ते पूरी तरह से बनकर तैयार है। देखकर ही आप समझ सकते हैं कि ये कितने परफेक्ट बने हैं। आप इसे गर्मा गर्म रोटी, पूड़ी, पराठे, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अपने अच्छे से कमेंट के साथ मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ।